हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। तो जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे टाटा के एक हिडन Penny stock के बारे में। तो दोस्तों, ये जो Penny stock है इसने पिछले एक साल में बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी है और इसने अपने निवेशकों का पैसा कई गुना कर दिया है। अगर मैं आज की परफॉर्मेंस की बात करूं तो आज इस शेयर में हमें अपर सर्किट देखने को मिला है। अगर मैं इसके पिछले पाँच दिन की बात करूं तो आप देख सकते हैं कि लगातार कंपनी में अपर सर्किट ही लग रहे हैं। अगर मैं पिछले एक मंथ की बात करूं तो आप देख सकते हैं एक मंथ पहले ये शेयर 138 रुपीज़ पर ट्रेड करता था और आज वहां से ये 366 तक पहुंच चुका है। अगर मैं पिछले इस साल की मैं अब अगर बात करूं तो इस साल ये एक जनवरी को छब्बीस रुपये का शेयर होता था और आज ये शेयर आप देख सकते हो कहां पहुंच गया है। तो दोस्तों, इतना ज़बरदस्त रिटर्न, मतलब एक साल में बारह सौ बहत्तर परसेंट के इस शेयर ने रिटर्न्स दिए हैं, मीन्स कितना ज़्यादा इसने अपने निवेशकों का पैसा कर दिया है। तो दोस्तों, हम इस शेयर को इस वीडियो में थोड़ा एनालिसिस जांच इसकी करेंगे कि क्या इस शेयर में आगे हो सकता है और ये शेयर आगे कहाँ तक जा सकता है। तो सबसे पहले अगर मैं automotive stamping and assemblies limited ए साल की बात करूं तो ये जो है टाटा मीन्स टाटा की एक सब्सिडरी है और इसमें जो 75% स्टेक्स हैं वो टोटा Tata auto component system limited के हैं, इसमें 75% हिस्सेदारी। इसके अलावा जो बाकी स्टेक्स हैं वो पब्लिक के पास अवेलेबल हैं। अगर इस कंपनी की मैं बात करूं तो ये जो कंपनी है ये मैन्युफैक्चरिंग करती है शीट मेटल कंपोनेंट्स की, वेल्डेड असेंबलीज की, स्किन पैनल्स की, फ्यूल टैंक्स, सस्पेंशन पार्ट और मॉड्यूल्स बनाती है। किसके लिए? For auto companies and commercial vehicles. तो दोस्तों, ये जो कंपनी है मीन्स काफ़ी तरह के इसके प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में और मेनली जो इनका काम है वो ऑटो कंपनीज और कमर्शियल व्हीकल्स के लिए आता है। इस कंपनी के इंडिया में टोटल चार प्लांट्स अवेलेबल हैं, जिसमें से दो प्लांट पुणे में स्थित हैं, एक प्लांट गुजरात में है और एक इसका पंतनगर में प्लांट अवेलेबल है। तो दोस्तों, ये मैंने आपका थोड़ा कंपनी के बारे में इंट्रोडक्शन दी कि ये कंपनी है क्या। अब मैं आपको इस कंपनी के थोड़े फाइनेंशियल से रूबरू कराता हूं। तो सबसे पहले अगर मैं इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करूँ तो इस कंपनी का मार्केट कैप सिर्फ पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए का है। मीन्स बहुत माइक्रो से भी माइक्रो कैप ये कंपनी है। 52 वीक हाई आप आज ही देख सकते हैं। कंपनी का 366 52 वीक हाई है। एक साल पहले ये 24.2 का शेयर होता था। फेस वैल्यू कंपनी की 10 है। अब मैं आपको इसके जो प्रॉफिट और लॉस हैं उसके बारे में आपको दिखाता हूँ। 2018 दिसंबर क्वार्टर में नेट प्रॉफिट लॉस में थी माइनस पाँच पॉइंट छः नौ करोड़ के, उसके बाद minus three point eight three crore का लॉस, उसके बाद nine point five five crore का लॉस, देन सितंबर 19 में one point one eight crore का लॉस, उसके बाद दिसंबर 19 में ये प्लस में आई 2.98, उसके बाद फिर लॉस में कोरोना के टाइम में लगातार लॉस बढ़ता चला गया और अभी जो है मार्च 21 में आप देख सकते हैं 0.15 करोड़ का लॉस, जून में 8.8 करोड़ का लॉस, इस साल जो सितंबर में जो अभी क्वार्टर्स गया था उसमें ये कंपनी प्लस में आई है, नेट प्रॉफिट इसका 0.4 करोड़ है। मीन्स अगर आप पॉइंट ऑफ व्यू से देखें प्रॉफिट के, तो कंपनी का कुछ खास परफॉर्मेंस प्रॉफिट जो रिजल्ट्स हैं उनसे खास नज़र नहीं आ रहा है। आगे मैं आपको इस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो आपको दिखाना चाहूँगा। प्रमोटर्स 75% स्टेक्स लेकर बैठे हैं और पब्लिक के पास 25% स्टेक्स अवेलेबल हैं। अब मैं आपको इस कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में दिखाता हूँ। कंपनी के मैं रिजर्व्स की बात करूँ तो कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं, बट वो नेगेटिव मीन्स लॉस में कंपनी के रिजर्व्स बढ़ रहे हैं। अभी कंपनी माइनस एक सौ चार करोड़ के रिजर्व्स हैं कंपनी के पास, लॉस में है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग की बात करूं तो कंपनी के ऊपर 36 करोड़ रुपए का लॉन्ग टर्म कर्ज है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग की बात करूं तो कंपनी के पास इस क्वार्टर में वन वन एट, एक सौ अठारह करोड़ का शॉर्ट टर्म कर्ज भी है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की अगर मैं आगे बात करूं तो कंपनी के पास ना के बराबर 0.04 करोड़ का जो कैश है वो अवेलेबल है। तो दोस्तों ये हमने कंपनी के फाइनेंशियल्स पर नज़र डाल ली। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि ये कंपनी इतना क्यों भाग रही है। मीन्स पिछले एक साल में 1200-1300 परसेंट के रिटर्न्स दे दिए और लगातार अपर सर्किट में ही ये कंपनी चल रही है। तो दोस्तों इसके मैं आपको दो रीज़न देना चाहूँगा। पहला तो रीज़न ये है दोस्तों कि ये जो कंपनी है, मीन्स जो इसके प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने आपको बताए, वो ये ऑटो कंपनीज को प्रोवाइड कराती है और अभी इसका कमर्शियल व्हीकल में भी प्लान है और आगे तो ये कंपनी थ्री व्हीलर सेगमेंट में भी आना चाह रही है। तो बट जो इसके ऑटो कंपनीज को जो ये अपने पार्ट्स देती है उसमें सबसे ज़्यादा जो इसके ऑटो पार्ट्स हैं वो टाटा मोटर खरीदता है। मीन्स दोस्तों टाटा मोटर, अभी आप सभी को पता है कि टाटा मोटर के जो रिजर्व्स हैं अभी की कंडीशन में बात करूं तो वो भी लॉस में ही पड़े हैं। टाटा जो मोटर है वो खुद एक कर्जदार कंपनी है, बट जो टाटा के फ्यूचर के प्लान्स हैं, जो Tata EV segment, electric vehicle segment में जो एग्रेसिवली काम कर रहा है, तो जो शेयर, जो फ़ायदा टाटा मोटर्स को लगातार हो रहा है, उसी फ़ायदे का इम्पैक्ट हमें इस शेयर में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये अपने सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट टाटा मोटर को बेचता है और सबसे ज़्यादा रिवेन्यू इसका टाटा मोटर से ही आता है। तो आप सभी को पता है कि आने वाला time no doubt Tata motor का ही हमें देखने को मिला है, क्योंकि मिलेगा, क्योंकि वो ईवी सेगमेंट में सबसे आगे चल रहे हैं। उसी होप में जो ये कंपनी है ऑटोमोटिव स्टैंपिंग्स, इसमें भी इन्वेस्टर्स भर भर के पैसे लगा रहे हैं कि जैसे जैसे टाटा मोटर ग्रो करेगा वैसे वैसे ये कंपनी भी आगे ग्रो करती चली जाएगी। अब दोस्तों ये तो पहला रीज़न था क्योंकि ये टाटा मोटर के लिए काम कर रही है और टाटा मोटर फ्यूचर में टाटा मोटर का बोलबाला होने वाला है, तो इसी वजह से इस शेयर का भी बोलबाला हमें देखने को मिल सकता है। दूसरा रीज़न है दोस्तों, अब इस शेयर में जो ऑपरेटर्स लोग हैं वो एक्टिव हो चुके हैं। ये बात आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि कंपनी, चलो ये बात मान ली कि जो फ्यूचर की होप है उसके लेकर लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, बट दोस्तों ऐसा भी क्या है कि कंपनी लगातार अपर सर्किट अपर सर्किट ही लगा रही है। तो इसमें जो सेकंड है कि इसमें ऑपरेटर्स लोग भी एक्टिव हो चुके हैं। वो शेयर को आप देख ही सकते हैं, छब्बीस रुपये का शेयर कहाँ पहुँच गया। इतनी ज़्यादा ग्रोथ तो टाटा मोटर के शेयर ने भी नहीं की और ये तो उसके लिए आगे काम ही करता है। तो दोस्तों आपको अभी क्या करना चाहिए? तो दोस्तों अभी मेरे हिसाब से अभी तो इस स्टॉक में जो तेज़ी बरकरार है ये समझ से बाहर है, क्योंकि ये नहीं पता कि हो क्या रहा है। पहली बार ऐसा हुआ है कि इन क्वार्टर्स में पिछले कि कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है और आगे भी मीन्स कंपनी की ये कोशिश रहेगी कि वो अच्छा खासा काम करें। बट दोस्तों अगर इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो अभी मेरे हिसाब से थोड़ा हमें वेट करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा ओवर वैल्यूड ये स्टॉक अभी नज़र आ रहा है। इतने अपर सर्किट्स के बाद शेयर का प्राइस कहाँ से कहाँ चला गया है। तो मेरे हिसाब से फ्रेश एंट्री इस शेयर में अभी लेनी खतरनाक साबित हो सकती है। जो लोग ऑलरेडी इसमें प्रॉफिट में बैठे हैं, जिन्होंने इसमें कमाया है, तो वो लोग इंजॉय कर रहे हैं तो वो कर सकते हैं, वो उनकी मर्जी है कि आगे उनको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए या उनको इसमें बने रहना चाहिए। तो दोस्तों ये एक टाटा का हिडन Penny stock था। पहले ये Penny stock होता था छब्बीस रुपये का, लेकिन अब तो इसकी पेनी से ये देख सकते हो आप कहाँ पहुँच गया, मीन छब्बीस का स्टॉक तीन सौ छियासठ हो गया। तो ये एक Penny stock था टाटा का, जिसके बारे में लोग कम ही बात करते हैं, शायद ही कुछ लोगों को इस स्टॉक के बारे में पता होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो ये मैंने ऑटोमोटिव स्टैंपिंग के ऊपर अपना एनालिसिस डिटेल्ड आपको बताया, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, आगे भी हम वीडियो में कुछ ज़बरदस्त नए नए स्टॉक्स के बारे में आप सभी को बताएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।